बुरा वक्त हमारी छिपी हुई प्रतिवा को निखारने के लिए आता है। हमेशा धेद्य रखना चाहिए जब अच्छा वक्त हमेशा नहीं रह सकता तो बुरा वक्त हमेशा कैसे रह सकता है। अपनी सोच ब्रैंडेड कीजिए, कपडे नहीं। हमेशा जबाब देना ही अच्छा नहीं होता, कुछ जबाब वक्त पर छोड़ देने चाहिए। हाथ की लकिरों के चकर में मत आईए जनाब, किस्मत उनकी भी होती है, जिनके हाथ ही नहीं होते। कुछ दुख तो इसलिए भी है, कि इंसान ने ख्वाइशे बेपना पाल रखी है। एक जूट को चुपाने के लिए सो जूट और बोलने पड़ते हैं, लेकिन सच हमेशा सच ही रहेगा। हमेशा सबका भला कीजिए, इससे आपको असीम शान्ती का अनुबह होगा। दुसरों को फूल लेकर भी हमारे आत्मे खुश्बू अकसर रहे जाती है। यह मत सोचिये कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं, बलकि यह सोचिये कि इश्वर हमारे बारे में क्या सोचेंगे। शब्दों का चुनाव सोच समझ कर करें, क्यूकि इनके घाव दिखाई नहीं देते, लेकिन बहुत घहरे होते हैं। विश्वास जीतने में वर्षों लग जाते हैं लेकिन इसे तोड़ने में केवल एक सेकंड लगता है और यदि एक बार यह तूट गया तो फिर पहले जैसा कभी नहीं हो सकता एक अच्छा इंसान अपने कर्मों से ही पहचाना जाता है क्योंकि अच्छी बाते तो दिवारों पर भी लिखी होती हैं लोग जितना समय दूसरों को वाटसेप स्टेटेस देखने में लगाते हैं उतना समय अपना भविश बनाने में लगाए तो उन्हें कामियाब हुने में कोई रोक नहीं सकता कभी कभी चुप रहना बोलने से अधिक असर करता है यह दुनिया तभी तक पुछेगी जब तक किसी के काम आओगे अक्सर काम निकल जाने के बाद लोग पहिचानना भूल जाते हैं जैसा बीच बोओगे वेसा ही फल पाओगे बबूल के पेड़ पर कभी आम नहीं लग सकते बोलना तो सभी जानते है परन्तु किस जगह पर क्या बोलना है यह बहुत कम लोग जानते हैं बड़ी बड़ी बाते करने वाला महान नहीं होता बलकि छोटी छोटी बाते समझने वाला महान होता है सुख में तो हजार साथी मिल जाएंगे मगर तलाश उसकी करो जो दुख में साथ दे बचपन बड़ा होने के सपने दिखा कर कब चला गया पता ही नहीं चला कोशिश यह करो कि किसी की आखों में आसु हमारी वज़े से न हो खेल में हारा हुआ व्यक्ति दोबारत जीत सकता है लेकिन मन से हारा हुआ व्यक्ति कभी नहीं जीत सकता शब्दों में भी सुवाध होता है किसी के सम्मुख परोसन से पहले एक बार चक ले कि कही कड़वा तो नहीं है गल्तिया होना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन गलती स्विकार करना बहुत बड़ी बात है अपने अंदर संसकार विकसित कीजिए अहंकार नहीं जो हम दुसरों को देंगे वही हमारे पास लोट कर आएगा फिर शायव सम्मान हो या अपमान बिना मतलब के रिष्टे निभाना हर किसी के वश की बात नहीं है इसके लिए बहुत बड़े दिल की आवशक्ता होती है छोटी-छोटी असफलताओं से निराश होने की जरूरत नहीं है याद रखे गुच्चे की आखरी चाबी भी ताला खोल सकती है यदि अच्छा कल चाहते हो तो अपना आज अच्छा बनाओ अचंबित है गिरगीट यह सोचकर कि आजकल इंसान मुझसे अधिक रंग एसे बदल रहाए यदि किसी इंसान को समझना हो तो उसे बोलने का मौका दे उसकी जुबान से ही आप उसे समझ जाओगे बिना विश्वास के रिष्टे उस मोबाईल की तरह है जिसमें सिमकाड ही नहीं है एसे मोबाईल में लोग केवल गेम खेलते है आप धूप का आनन तब तक नहीं ले सकते जब तब आपको बारिश का अनुभू नहों अच्छा इंसान ढूणने से अच्छा है क्या आप अच्छे बन जाओ क्या पता किसी की तलाश पूरी कर दो जो आप जैसा इंसान ढूण रहा हो जो काम करता है वह गलती भी कर सकता है निकम्मा व्यक्ति तो दूसरों की गलतिया ढूंडे में ही समय बर्बाद करता है अपनी जिन्दगी के कुछ पल सुकून के लिए निकालिए इंसान की जरूरते तो कभी पूरी नहीं होंगी बिना कुछ की ये पश्टाने से बहतर है कोशिश करके असफल हो जाना सबसे खुबसूरत तोफ़ा जो हम किसी को दे सकते है वह है समय यदि आपको असफल होने से डर लगता है तो सफल होने का खौप छोड़ दो साफ रोको किरदार अपनी नजरों में दुनिया क्या केती है इस पर ध्यान मत दो एक छोटी सी गलत फेहमी मजबूत से मजबूत रिष्टे को भी पल भर में समाप्त कर सकती है जब हम किसी का अपमान करते है तो दर असल उस वक्त हम अपना सम्मान खोते है अच्छाई के शुरुवात अपने आप से करे यदि हर व्यक्ति अपने आपको अच्छा बना ले तो सारी दुनिया में अच्छाई अपने आप ही फैल जाएगी